नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां पर झारखंड के अंदर किसी भी हालत में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी, यह बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। हम आपको बता दें कि झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस पार्टी के गठबंधन को चालीस के आसपास सीट मिलती हुई दिखाई दे रही है और आंकड़ा बढ़ते हुए पैंतालीस तक भी पहुंच जा रहा है, लेकिन किसी भी हालत में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी, इसको लेकर यह बड़ी खबर आई है। आखिर क्या है पूरी खबर, आपको सारी अपडेट देंगे। लेकिन अगर आप भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट कानून लाने के बाद भारतीय जनता पार्टी की इस हार को सबसे बड़ा कारण समझते हैं तो इस वीडियो को लाइक करिए, लाल बटन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटी को दबाकर हमारे साथ लगातार बने रहिए। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी खबर है जहां पर इक्यासी सदस्यों वाली झारखंड विधानसभा के चुनाव के नतीजे सामने आए हैं और राज्य के अंदर बहुमत के लिए इकतालीस सीटें चाहिए। वहीं पर दूसरी ओर Hemant Soren की पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस पार्टी ने कुल मिलाकर बयालीस सीटों पर लीड बना रखी है, यानी अकेले दम पर बहुमत हासिल कर लिया है। लेकिन अगर किसी भी हालत में कांग्रेस पार्टी और झारखंड मुक्ति मोर्चा को बहुमत प्राप्त करने के लिए और सीटों की जरूरत पड़ेगी तो झारखंड विकास मोर्चा यानी बाबूलाल मरांडी की पार्टी भी इनके साथ गठबंधन में आ सकती है। इसको लेकर Lalu Prasad Yadav की पार्टी rjd से लगातार बातचीत चल रही है। हम आपको बता दें कि बाबूलाल मरांडी की पार्टी झारखंड विकास मोर्चा और rjd के बीच पहले भी गठबंधन रहा है और Lalu Prasad Yadav के समर्थक रहे हैं झारखंड विकास मोर्चा के नेता, और ऐसे में किसी भी हालत में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है। दरअसल दोस्तों सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लाने के बाद जिन जिन सीटों पर वोट कराए गए हैं उसके नतीजे भी सामने आए हैं और उन सभी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। यानी कुल मिलाकर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर भी जनता ने अपना जनादेश झारखंड की इस चुनाव के अंदर दिया है और अब झारखंड के अंदर जे एम एम के प्रमुख Hemant Soren मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं और rahul gandhi, प्रियंका गांधी के साथ साथ कई और दिग्गज नेता भी झारखंड में मौजूद रहेंगे। इसी के साथ एक और बड़ी खबर है जहां पर झारखंड के अंदर अब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू नहीं होगा। झारखंड के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री की ओर से यह बयान दिया जा रहा है। इसी के साथ rahul gandhi, प्रियंका गांधी दिल्ली के अंदर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर विरोध करने के लिए दिल्ली में राजघाट पहुंचे हैं, जहां पर उन्होंने शांतिपूर्ण रूप से प्रदर्शन करने को लेकर कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं को आह्वान किया था और कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता पूरे देश के अंदर हर एक राज्य में प्रदर्शन कर रहे हैं। हम आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी के नेता और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में छत्तीसगढ़ कांग्रेस पार्टी एक बड़ा प्रदर्शन शांतिपूर्ण तरीके से कर रही है। वहीं पर दूसरी ओर महाराष्ट्र के अंदर भी कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में लगातार रैली निकाली जा रही है और इसी के साथ पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के नेतृत्व में भी कांग्रेस पार्टी ने शांति मोर्चा निकाला है। हम आपको बता दें कि ये सारी अपडेट है। और एक और बड़ी खबर लेते हैं जहां पर तमिलनाडु के अंदर विपक्ष के नेता एम के स्टालिन की ओर से सी ए ए के विरोध में एक बड़ी रैली बुलाई गई है, जिसमें लाखों की संख्या में लोगों ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का विरोध किया है और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के विरोध के लिए एम के स्टालिन के नेतृत्व में एक बड़ी रैली निकाली गई है। कुल मिलाकर देश भर के अंदर इसका विरोध प्रदर्शन अभी लगातार जारी है। चलते हैं झारखंड के चुनाव के पास, जहां पर बीजेपी को झटका कुछ इस कदर लगा है, जहां पर बीजेपी के मुख्यमंत्री raghuvar das अपने प्रतिद्वंदी सरयू रॉय से चुनाव हारने की स्थिति में आ रहे हैं। दरअसल दोस्तों अभी मिले ताजा आंकड़े के अनुसार सरयू रॉय को चौदह हजार के आसपास वोटों की बहुमत मिल गई है। यानी साफ तौर पर सरयू रॉय जो भारतीय जनता पार्टी के नेता थे और raghuvar das सरकार के अंदर मंत्री भी थे, लेकिन उनको टिकट नहीं दिया गया था। बाद में उन्होंने ऐलान करते हुए पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होते हुए उनको पार्टी से बाहर कर दिया गया और उसके बाद उन्होंने जमशेदपुर पूर्व सीट से मुख्यमंत्री रघुवर दास के सामने मोर्चा खोला है और अब नतीजे जो सामने आए हैं वह साफ तौर पर दिखा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री चुनाव जीतने की स्थिति में बिल्कुल नहीं दिख रहे हैं। इसी के साथ एक और बड़ी खबर आई है जहां पर भारतीय जनता पार्टी झारखंड चुनाव हारती हुई दिखाई दे रही है और इसी आशंका के साथ बीजेपी अब समझ चुकी है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और तमाम राज्यों के लिए बीजेपी की रणनीति पूरी तरह से फेल हो गई है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जैसे तैसे करके कर्नाटका के अंदर सरकार बना रखी है। हालांकि बीजेपी की सरकार कर्नाटका में भी स्थिर नहीं है और इसी के साथ भारतीय जनता पार्टी उत्तर भारत के कुछ राज्यों में सीमित होकर रह गई है, जहां पर हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड समेत कई और एक राज्य है जहां पर बीजेपी सरकार में आई है। दरअसल दोस्तों दो हज़ार सत्रह के अंदर भारतीय जनता पार्टी पूरे देश के इकहत्तर प्रतिशत हिस्सों के अंदर राज कर रही थी, जो अब घटकर दो हज़ार उन्नीस में पैंतीस प्रतिशत पर आ गए हैं, यानी लगभग आधे प्रतिशत का गिरावट देखने को मिली है। यानी भारतीय जनता पार्टी इकहत्तर प्रतिशत से सीधे पैंतीस प्रतिशत पर आ गई है, जो साफ दिखा रही है कि भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसी किस तरह से बीजेपी की पॉलिसी को जनता पसंद नहीं कर रही है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में जितवाने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी को लगातार जनता के द्वारा झटका दिया जा रहा है। और एक और बड़ी खबर लेते हैं जहां पर रुझानों के बाद बाबूलाल मरांडी की पार्टी झारखंड विकास मोर्चा के अध्यक्ष ने कहा है कि किंग मेकर तो जनता है, हम जल्द ही फैसला ले लेंगे। दरअसल दोस्तों महागठबंधन में हर कीमत पर जाने वाले हैं। और इसी के साथ सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के विरोध में rahul gandhi और प्रियंका गांधी ने देश के लोगों से अपील करते हुए कहा कि देश को फूट डालो राज करो वालों से बचाना है। दिल्ली के राजघाट में कांग्रेस पार्टी आज दोपहर प्रदर्शन कर रही है और लगातार मोदी सरकार पर निशाना साध रही है। इस सत्याग्रह के दौरान rahul gandhi ने कुछ बड़ी बातें बोली है। हम आपको बता दें कि एक और बड़ी खबर है जहां पर राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के बाद झारखंड में चुनाव जीती कांग्रेस पार्टी और इसी के साथ कुछ बड़े संदेश झारखंड से निकलकर सामने आए हैं। पहला बड़ा संदेश ये आया है कि अगर कोई विपक्षी दल मजबूती से चुनाव लड़ेगा तो किसी भी स्थिति में वह चुनाव जीत सकता है, चाहे प्रधानमंत्री खुद आकर क्यों ना रैली करे, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी का पूरा कैबिनेट और यहां तक कि हर राज्य के बीजेपी के मुख्यमंत्री झारखंड में घूम घूम कर प्रचार कर रहे थे और जनता से एक बार फिर से जिताने की बात कर रहे थे। लेकिन बीजेपी की सरकार होने के बावजूद जनता ने भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की बात नहीं मानी और पूरा कैबिनेट उतारना और खुद प्रधानमंत्री का प्रचार करना पूरी तरह से व्यर्थ साबित हुआ है। और एक और बड़ी खबर है जहां पर झारखंड चुनाव में अभी बाकी है पूरे नतीजे आने और जैसे ही पूरे नतीजे आएंगे हम आपको सारी अपडेट दे देंगे। इसी के साथ एक और बड़ी खबर है जहां पर झारखंड के चुनाव को लेकर कांग्रेस पार्टी के नेता आजाद ने कहा कि महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड की जनता ने बीजेपी को सबक सिखाया है। हम आपको बता दें कि हरियाणा के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी ने उस पार्टी के साथ मिलकर सरकार बनाई है जिसके खिलाफ वह पूरे चुनाव प्रचार के दौरान बोल रहे थे और बयानबाजी कर रहे थे और अब भारतीय जनता पार्टी को महाराष्ट्र के बाद एक और झटका झारखंड में मिला है। इसी के साथ कांग्रेस पार्टी के नेता अंबिका सोनी ने कहा कि उनके पास तो अब सहयोगी भी नहीं बचे हैं, सभी साथ छोड़कर भाग रहे हैं। दरअसल दोस्तों झारखंड के विधानसभा चुनाव के शुरुआती रुझान के साथ भारतीय जनता पार्टी लगातार चुनाव हार रही है और इस मामले को लेकर कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने बयान देना शुरू कर दिया है। और एक और बड़ी खबर लेते हैं, जहां पर झारखंड के रुझानों को लेकर पूर्व सी एम अर्जुन मुंडा ने कहा कि वापस जाने का इरादा नहीं है। हम आपको बता दें कि झारखंड विधानसभा के अभी आए रुझानों में केंद्रीय मंत्री और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा का कहना है कि पार्टी की हार के बारे में पूरे नतीजे आने के बाद समीक्षा करेंगे। दरअसल दोस्तों, अर्जुन मुंडा जो झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रहे, उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाकर raghuvar das को मुख्यमंत्री बनाना बीजेपी ने सबसे बड़ी गलती की है। अब इस तरह के भी एनालिसिस सामने आने लगे हैं, लेकिन एक बात तय है कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो जो फैसले लिए जा रहे हैं जमीनी स्तर पर, वो पूरी तरह से फ्लॉप हो रहे हैं और जनता बिल्कुल भी समर्थन के मूड में नहीं है। और इसी के साथ दिल्ली के अंदर कांग्रेस पार्टी के नेता ने कहा कि झारखंड के चुनाव के बाद अब महाराष्ट्र में सरकार बनने के बाद अब बिहार को लेकर पूरी तरह से कांग्रेस पार्टी तैयार है, क्योंकि दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी दूर दूर तक चुनाव जीतती हुई दिखाई नहीं दे रही है। और एक और बड़ी खबर है, जहां पर कांग्रेस पार्टी के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि झारखंड के लोगों ने भाजपा की नीतियों के खिलाफ वोट किया है, हम जनता का समर्थन करते हैं और जनता के फैसले को सर आंखों पर लेते हैं। और इसी के साथ दोस्तों, बिहार के अंदर भी अब महागठबंधन बनेगा, जिसके अंदर सभी दल एकजुट होकर चुनाव में लड़ेंगे, क्योंकि झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस पार्टी और rjd ने मिलकर चुनाव लड़ा था और मिलकर उन्होंने एक बड़ी विजय हासिल की है और साफ संकेत दे दिए हैं कि बिहार में किस तरह से चुनाव लड़ना है। सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दलों को बीजेपी से दूर जाते ही सबसे बड़ा फायदा विपक्ष को पहुंचता है। और एक और बड़ी खबर है, जहां पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर ममता बनर्जी को लेकर एक बयान आया है। दरअसल दोस्तों, हाईकोर्ट ने आदेश दिया है और ममता बनर्जी से कहा है कि उन्होंने जितने भी पोस्टर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के विरोध में लगाए हैं उन सभी पोस्टर को हटा लीजिए। दरअसल दोस्तों, Mamata Banerjee citizenship amendment act को लेकर जबरदस्त तरीके से विरोध कर रही हैं और ममता बनर्जी सरकार को मिले निर्देश को लेकर अब देखना होगा कि क्या टिप्पणी की जाती है, क्योंकि एन आर सी और सी ए ए के खिलाफ पूरी तरह से कैंपेन ममता बनर्जी चला रही हैं और ऐसे में उन्होंने कई जगह पोस्टर बैनर भी लगाए हैं। इसी के साथ भारतीय जनता पार्टी के सांसद और भोपाल से दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में जीत कर आई प्रज्ञा ठाकुर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जहां पर वह प्लेन से यात्रा करते हुए प्लेन के स्टाफों से झगड़ती हुई दिखाई दे रही है और दोनों लोगों के बीच में जमकर बयानबाजी चली जा रही है। दरअसल दोस्तों, सांसद भारतीय जनता पार्टी के प्रज्ञा ठाकुर की ओर से उनको सीट नहीं मिलने के बाद उन्होंने विरोध प्रदर्शन किया और धरने पर भी बैठ गई। इसके कारण एयरलाइंस को तकरीबन आधे घंटे देरी से प्लेन चलाना पड़ा है और साफ तौर पर प्रज्ञा ठाकुर को लेकर ये एक और बड़ी खबर सामने आई है। और इसी के साथ एक और बड़ी खबर लेते हैं, जहां पर दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार पर निशाना साधते हुए अखिलेश यादव ने कुछ बड़ी बातें बोली है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछा है कि प्रधानमंत्री जी को बताना चाहिए कि आखिर वसुधैव कुटुंबकम का क्या होगा, क्योंकि प्रधानमंत्री ने इससे पहले भी बयान दिया था और वसुधैव कुटुंबकम को भारत की परंपरा बताई थी, लेकिन जिस तरह से सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लेकर आया गया है उसको लेकर प्रधानमंत्री वसुधैव कुटुंबकम से कैसे जोड़कर देखते हैं। हम आपको बता दें कि सारी अपडेट आ रही थी जिससे हमने आपको जानकारी दी है। दरअसल दोस्तों, कांग्रेस पार्टी ने पूरे मामले को लेकर अभी झारखंड के सेलिब्रेट नहीं किया है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी मोदी सरकार के द्वारा लाए गए कानून का विरोध करने के लिए दिल्ली में मौजूद है और सारी खबरें आ रही है एक एक करके, जहां पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर प्रदर्शन और ज्यादा तेज होने वाला है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी और झारखंड मुक्ति मोर्चा की जीत के बाद अब कुछ बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे, क्योंकि शिबू सोरेन पहुंचे हैं अपने बेटे Hemant Soren से मिलने। दरअसल दोस्तों Hemant Soren ने शिबू सोरेन से मिलकर राज्य के अंदर सरकार बनाने को लेकर सारी बातें कही है और एक बात तय है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार बनने जा रही है। और इसी के साथ एक और बड़ी खबर, जहां पर कोलकाता में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी रैली की है और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के समर्थन में नड्डा ने रैली की है। हालांकि ममता बनर्जी की ओर से उनको परमिशन नहीं दी गई थी, बाद में उन्होंने परमिशन हासिल करने के बाद ये प्रदर्शन किया है और साफ तौर पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर प्रधानमंत्री के बयान के बाद झारखंड के जो ये नतीजे आए हैं साफ तौर पर संकेत देते हैं कि किस तरह की चीजें आगे आने वाली है। आपको खबरें कैसी लगी, वीडियो को लाइक करिए, लाल बटन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, घंटे को दबाइए, हमारे साथ लगातार बने रहिए। जुड़े रहने के लिए सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग देख रहे थे आपका अपना चैनल। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।